हेलो एवरीवन, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे चैनल study Table पर। आज जो चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है ग्लिम्पसेस ऑफ the past. सबसे पहले टाइटल को डिस्कस करते हैं। ग्लिम्पसेस मीन्स होता है झलक, पास्ट मतलब हमारी हिस्ट्री। तो आज ये चैप्टर है, इसमें हमें कुछ झलक मिलेगी, कुछ पिक्टोरियल डिस्क्रिप्शंस मिलेंगे, पिक्चर के थ्रू हम समझने की कोशिश करेंगे कि हिस्ट्री में क्या हुआ था और हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने कितने सेक्रीफाइस किए जिसके चलते आज हम इंडिपेंडेंटली अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। तो बिना देरी किए चलिए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। I will try my best to explain you and I am, uh, pretty sure that अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपका इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं बचेगा। And let's start the story. Before you read, देखिए यहाँ पर हम स्टोरी को पढ़ने से पहले थोड़ा सा कंसेप्ट तैयार करते हैं। यहाँ पर हम कुछ पिक्चर्स देख रहे हैं, ओके। अ, ये देखिए यहाँ पर लता मंगेशकर है, जवाहरलाल नेहरू है एंड अदर फ्रीडम फाइटर्स है। ये सब क्या कर रहे हैं, यहाँ पर लता मंगेशकर गा रही है। ये एक फंक्शन चल रहा था दिल्ली में और उससे पहले हम ये पढ़ते हैं, ओके। देखिए ये here are some pictorial glimpses of the history. यहाँ पर हिस्ट्री के कुछ पिक्टोरियल ग्लिम्पसेस है, पिक्चर के थ्रू कुछ इमेजेस दिखाए गए हैं जो कि करीबन 1757 से 1857 के बीच के पिक्चर्स है। ये जो पिक्चर्स है ये स्पीच बबल्स है, इसमें you know कुछ मैसेज दिया रहता है, जैसे ये वाला एक स्पीच बबल है और ये हमें क्लैरिफाई करते हैं, अंडरस्टैंडिंग करने में हमें हेल्प करते हैं कि कौन सी ऐसी कंडीशन थी जिसके कारण कि फर्स्ट वॉर हुआ था ऑफ इंडिपेंडेंस इन 1857। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर हेडिंग वाइज दिया हुआ है और हेडिंग के थ्रू हम समझने की कोशिश करेंगे। पहला हेडिंग आता है द मार्टर्स। मार्टर्स क्या होते हैं? One who sacrifice his life for religion और for a special purpose, okay. तो यहाँ पर जो, अ, म-, मार्टर्स है वो यहाँ पर कौन है? जवाहरलाल नेहरू है, लता मंगेशकर है एंड अदर, अ, लाल बहादुर शास्त्री वगैरह की यहाँ पर इमेज दी हुई है। यहाँ पर देखिए बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स हैं, अ, तात्या टोपे वगैरह या फिर झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, अ, चंद्रशेखर आज़ाद, महात्मा गांधी, बहुत सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर्स हैं। यहाँ पर लता मंगेशकर एक सॉन्ग गा रही है, O my countryman let your eyes fill with tears as you recall the sacrifice of India's martyrs. तो देखिए यहाँ पर ये जो सॉन्ग है ये हमें बलिदान की याद दिलाती है, लता मंगेशकर का जो सॉन्ग था। तो हम अब उन बलिदानों की याद करेंगे और देखेंगे कि कैसे क्या हुआ था जो कि ऐसे इतनी बड़ी सिचुएशंस क्रि-, अ, क्रिएट हो गई। नंबर टू देखिए, नंबर टू में क्या लिखा हुआ है, द कंपनीज कॉन्क्वेस्ट। कॉन्क्वेस्ट मतलब होता है जीत। कौन सी कंपनी की बात हो रही है? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात हो रही है। 1757 से लेकर 1849 का डिस्क्रिप्शन है इस पिक्चर में। अब ये जो इमेज है देखिए, ये जो मैप है ये पुराना मैप है और यहाँ पर पिंक कलर जो है ये ब्रिटिश, अ, एम्पायर को शो कर रहा है और जो येलो कलर है वो शो कर रहा है इंडियन प्रिंसेस को, कि इंडिया के, इंडियन के जो प्रिंस जो थे उस समय ज़्यादातर तो इंडिया के ही प्रिंस थे। मतलब ये वो टाइम है जब नए-नए, अ, अ, ब्रिटिशर्स जो है वो इंडिया में कॉन्क्वेस्ट करना शुरू किए थे।
With its superior weapons, the British East India Company was extending its power in 18th century India. तो ये एटीन सेंचुरी की बात है और अपने पावरफुल सुपीरियर वेपन्स के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी अपना पकड़ अभी बनाना शुरू कर दी थी। दूसरी तरफ इंडिया का क्या हाल था, देखिए ये इंडिया के प्रिंसेस है, ये बहुत शॉर्ट साइटेड होते थे। शॉर्ट साइटेड मीन्स क्या होता है, जो दूर का नहीं देख सकते हैं। अब ये लोग क्या करते थे, ये English मर्चेंट्स को बुलाते थे अपने बीच का झगड़ा सुलझाने के लिए। तो ऑफकोर्स English मर्चेंट्स को तो एक फ़ायदा मिल जाएगा ना, because Indian rulers जितने थे वो आपस में ही लड़ते थे। एंड देखिए the people had no peace due to such constant fights. अब जब पर्सन्स, जब राजा ही आपस में लड़ते रहेंगे तो वहाँ के जो पर्सन्स है, जो प्रजा है, वो कभी भी इन लगातार फाइट्स के चलते कभी भी आराम से नहीं रह पाती थी। ओके, और नेक्स्ट देखिए, the rivalries help the East India Company and it's could easily subdue Indian princes one by one. अब आप यहाँ समझिए, अगर इसका जो दुश्मन है, अगर ये ब्रिटिश रूलर के किसी एक रूलर को हेल्प करे तो वो ईजिली इस राजा को हरा पाएगा। और यही यहाँ पर होता था, फूट डालो की जो नीति होती थी, इंडियन रूलर्स आपस में लड़ते थे और अल्टीमेटली वो अंग्रेजों की ही हेल्प करते थे। तो ये जो राइवेलरीज थी ना, ये ईस्ट इंडिया कंपनी को हेल्प करते थे और इससे इंडियन प्रिंसेस एक एक करके ईजिली हार जा रहे थे और जो प्रिंसली जो स्टेट्स थे वो सब ब्रिटिश रूलर्स के अंडर जा रहे थे। अब एक राजा था जिसका नाम था Tipu of Mysore and sorry Mysore and ये जो है ना ब्रिटिश के खिलाफ बहुत ही ब्रेव तरीके से जब तक ये मर नहीं गए तब तक ये फाइटिंग किए। नेक्स्ट देखिए, Thank God there is peace in the country now, no more wars and no looting by thugs. अब देखिए कुछ लोग हैं ना, because अंग्रेज आ गए थे, अब कोई पावरफुल किंग नहीं है, अब अंग्रेजों ने अपना शासन ले लिया है अपने हाथ में, तो यहाँ पर कुछ लोग हैं ये क्या बोलते हैं कि चलो भगवान की दया से अब तो इस कंट्री में पूरी शांति बनी हुई है, कोई लूटिंग नहीं है, कोई ठग्स नहीं है, कुछ नहीं है। तो इस तरीके से इंडियंस जो थे, इन इनकी जो जीत हो रही थी ब्रिटिश रूलर्स की, इसके खिलाफ इनका ये रिएक्शन था। It is God who sent the Britishers. अब इंडियंस इतने भोले भाले होते थे, वो सोचते थे कि एक्चुअली तो गॉड नहीं भेजा है ब्रिटिशर्स को, और कुछ लोग क्या बोलते थे, हमारी तो डेस्टिनी ही उनके साथ लिंक की हुई है। नेक्स्ट देखिए, कुछ पर्सन्स थे जो कि थोड़े विटी थे और वो क्या बोलते थे, ये जो वाइट मैन है ना, हैज़ किल्ड और डिथ्रोन्ड आवर किंग्स, ये वाइट मैन, ये गोरे लोग हमारे किंग को उनकी ही गद्दी से हटा रहे हैं, उनको मार रहे हैं। और कुछ हमारे किंग जो है अच्छे हैं तो कुछ खराब भी है। आखिर क्या हुआ, आखिर तो वो हमारे लैंड से ही बिलोंग करते हैं ना। Now we have become slaves of foreigners. कुछ लोग थे उन्हें ये बात समझ में आ रही थी और वो बोल रहे थे कि अब हम इनके गुलाम हो चुके हैं और अब हम कुछ नहीं कर सकते। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, ब्रिटिश रूल। ब्रिटिश रूल जब आया 1765 से 1836 के बीच में यहाँ पर बात हो रही है। अब उन्होंने अपनी अच्छी खासी पकड़ बना ली है। हमारे जो रिलीजियस जो गुरुज थे उनकी क्या कहना था यहाँ पर इस टॉपिक के ऊपर देखिए। Religious leaders preached ideals like untouchability and child marriage. तो हमारे इंडिया में ये सब था ही, अंधविश्वास में छुआछूत एंड बच्चों की शादी कर देना, ये सारी चीज़ चल रहे थे। और इसमें क्या लिखा हुआ था, ये जो यहाँ पर जो गुरुजी बैठे हैं ये प्रीच कर रहे हैं, सारे लोग उन्हें सुन रहे हैं। ये क्या बोलते हैं कि जो कोई भी सी को जो क्रॉस करेगा ना वो उसका धर्म जो है नष्ट हो जाएगा। और कितने जो गुरुज थे उनका क्या कहना था कि जितनी भी मिजरीज है, जितनी भी प्रॉब्लम्स है इस दुनिया में, वो सब की सब वुमेन्स के कारण ही आई है। नेक्स्ट देखिए, the truth was that Indians has lost self respect. और दूसरी तरफ अंग्रेज क्या सोचते थे, देखिए एक्चुअली में सच्चाई क्या थी कि इंडियंस अपना सेल्फ रिस्पेक्ट खो चुके थे और ब्रिटिशर्स ना उन्हें असल में धिक्कारते थे अपने मन में, इसीलिए तो वो उन्हें छोटा समझते थे, रूल करने के लायक समझते थे और इसीलिए हम पर वो रूल करते थे। अब देखिए यहाँ पर एक इंडियन है और वो किसी ब्रिटिशर्स की ही चापलूसी कर रहे हैं और वो ब्रिटिशर्स जो है वो क्या बोला, यहाँ के नेटिव्स बहुत अनट्रस्टी है, अन अनवर्दी है, इनके ऊपर ट्रस्ट करना मुश्किल है। लेकिन ये क्या बोलता है, लेकिन मैं बहुत ऑनरेबल हूँ और बहुत ऑनेस्ट हूँ, तो आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हैं। असल में ये क्या है, ये एक ट्रेटर कहलाएगा बिकॉज ये इंडिया का होकर ब्रिटिशर्स को सपोर्ट कर रहा है और इंडिया को ही धोखा दे रहा है। अब देखिए जो मर्चेंट्स थे ना, जो ब्रिटिश मर्चेंट्स थे, यहाँ पर ब्रिटिश मर्चेंट है, वो अपना बहुत ही क्विक प्रॉफिट चाहता है और इसके लिए ब्रिटिशर्स ने कुछ नए नए इन्वेंशंस किए जिसके जिसके कारण फार्मर्स के ऊपर ना इतने टैक्सेस लगा दिए गए कि वो अपने ही खेत को छोड़ने पर मजबूर हो गए। और यहाँ पर देखिए एक ये जो है ब्रिटिशर, ये इसे क्या बोल रहा है, you are still in area arrears, if you don't pay next week I will send you to jail. तो अगर तुम अपना पे नहीं करते हो ना कर्ज, तो मैं तुमको जेल में भेज दूंगा। लेकिन देखिए जेल तो भेज दूंगा, लेकिन इसके उगाए हुए जितने भी क्रॉप्स थे वो सब तो ऑलरेडी इसने ले लिए, यही बात ये बोल रहे हैं। But your man are taking all my crops, तो मेरे, मैं कर्ज नहीं चुकाया तो क्या हुआ, मेरे सारे क्रॉप्स तो आपने ले ही लिए हैं, लेकिन ये इसके बावजूद भी फार्मर्स को जेल में भेज दिया जाता था। Still the Britishers invented other methods. इतने पर भी ब्रिटिशर्स खुश नहीं थे, उन्होंने बहुत सारे अलग अलग मेथड्स यूज़ किए जिसके चलते उनको और ज़्यादा प्रॉफिट्स हो। अब देखिए अब क्या एक इन्वेंशन किया गया कि जो भी अच्छे मैन्युफैक्चर्ड इंग्लैंड के जो प्रोडक्ट है have any import duty when brought into India. The goods manufactured in England should not have. तो जो भी बाहर से जो सामान आएगा ना इंडिया में उसके ऊपर कोई ड्यूटी नहीं लगेगी। ड्यूटी मीन्स क्या होता है, टैक्स। उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो अगर कोई टैक्स नहीं लगता है और वहाँ से सामान लाकर ज़्यादा दाम पर यहाँ पर बेचते हैं तो ऑफकोर्स ब्रिटिशर्स को फ़ायदा होगा। और दूसरे जो ब्रिटिशर्स है वो क्या बोल रहे हैं, अ गुड डील, बहुत अच्छी बात है। और ईस्ट इंडिया कंपनी जो है ना अब धीरे धीरे इंडियन स्टडीज़ को क्रिपल करवा रही थी। What is the meaning of cripple? Cripple मतलब होता है रेंगना। तो इंडियन इंडस्ट्रीज जो थी अब वो रेंग रेंग के चल रही थी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो बहुत अच्छी तरीके से रन कर रही थी। अब देखिए ये जो ब्रिटिश पॉलिसीज़ थे ना, ये छोटे छोटे जो एक्सपर्ट आर्टिस्टियस आर्टिस्टियंस थे जो कि अपने हाथों से काम करके पैसा कमाते थे, अपना बिजनेस चलाते थे, उनका बिजनेस पूरी तरीके से ठप हो गया था क्योंकि अब बाहर से सामान आता था और बाहर इंडियंस जो थे वो बाहर का ही सामान लेते थे, तो इनके सामान को कोई पूछता ही नहीं था।
नेक्स्ट देखिए राजा राम मोहन राय 1772 टू 1833 यहाँ पे राजा राम मोहन रॉय का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। आपने अपने स्कूल टाइम में इससे पहले बहुत सारे राजा राम मोहन रॉय की लीजेंडरी स्टोरीज को ज़रूर सुना होगा। राजा राम मोहन रॉय जो थे बंगाल से बिलोंग करते थे, एक लर्न मैन थे, बहुत पढ़े लिखे थे और वो अच्छे से समझते थे कि इंडिया में एक्चुअली क्या गलत चल रहा है। Let us not despise ourselves, our ancient culture is great. वो अपने लोगों को बोलते थे कि हम लोग को अपने अपने कल्चर को घृणा नहीं करना चाहिए, हमारा कल्चर बहुत ही ग्रेट है, वो कैपेबल है, ग्रेटर अचीवमेंट्स हम और ज़्यादा अचीव कर सकते हैं। हमें अपने सोसाइटी को थोड़ा रिफॉर्म करना होगा। हमारे यहाँ पर जो सुपरस्टिशंस है, इट मीन्स जो अंधविश्वास है जो लोगों के बीच में चल रहा है, उसे हमें रोकना पड़ेगा। यहाँ तक कि उन्होंने अपनी वाइफ उमा को भी कहा था दैट काउज भले ही, इट मीन्स दैट गाय जो है वो दो कलर की हो, हो सकती है, ब्लैक हो सकती है, वाइट हो सकती है, लेकिन उनका जो मिल्क होता है ना वो सेम होता है। Different teachers have different opinions but the essence of every religion is the same. तो हो सकता है हमारे यहाँ पर अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, लेकिन सबका अल्टीमेट पर्पस जो है वो गॉड को ही मानते हैं और सभी लोग दयालु होते हैं, तो हमें एक दूसरे से घृणा नहीं करनी चाहिए। लेकिन ये बात सिर्फ राजा राम मोहन रॉय समझते थे, हमारे इंडियंस जो थे वो इस चीज़ को अच्छे से वैल्यू नहीं दे पाते थे। He was affected by science and modern knowledge. तो देखिए राजा राम मोहन रॉय जो थे ना वो साइंस को एंड मॉडर्न नॉलेज को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। उनको लगता था कि हमारे यहाँ की जो स्टडी है उसमें प्रैक्टिकल चीज़ें होनी चाहिए, साइंटिफिक होनी चाहिए, जिससे कि लोग अच्छे से समझ सके। यहाँ तक कि उन्होंने सी क्रॉस किया, इंग्लैंड गए और इंग्लैंड जाकर देखा that what made the Britishers powerful there, he told them कि ब्रिटिशर्स को इतने ज़्यादा पावरफुल क्यों है। और वहाँ पर जाकर उन्होंने ये भी बताया दैट देखिए यहाँ तक कि उन्होंने राजा राम मोहन रॉय ने ब्रिटिशर्स के यहाँ गए, उन्होंने ये भी बोला we accept you as rulers, ठीक है हम आपको रूलर्स के जैसे एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन आपको भी ये एक्सेप्ट करना होगा कि हम आपके सब्जेक्ट्स हैं। सब्जेक्ट्स मीन्स क्या होता है, प्रजा, एंड जो राजा होता है उसके जो प्रजा होते हैं उसे सब्जेक्ट्स कहा जाता है। तो ठीक है आप हम पर रूल कर रहे हो, आप हमारे राजा हुए, लेकिन हम आपके सब्जेक्ट्स हुए और आपको ये भी समझना होगा, ये याद रखना होगा कि एक सब्जेक्ट के लिए एक रूलर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। You know अगर आप गार्जियन से ले रहे हो तो आपको अच्छे से ध्यान देना होगा। ये एक तरीके से धमकी भी थी। ओके, ऑपरेशन, देखिए ऑपरेशन मीन्स क्या होता है, दबाना। तो इंडियंस को ब्रिटिश रूलर्स जो थे ना वो कैसे दबाते थे, यहाँ पर देखिए। But the British continued to oppress Indians, लेकिन जो ब्रिटिशर्स थे वो इंडियंस को कंटिन्यूअसली ऑप्रेस कर रहे थे, दबा रहे थे। 1818 में उन्होंने एक रेगुलेशन बनाया, एक नया नियम बनाया जिसके तहत किसी को कोर्ट में भी पेश करने की ज़रूरत नहीं और उसे सीधे सीधे जेल कर दी जाएगी। Under it an Indian could be jailed without trial in a court. तो यहाँ तक कि एक नियम होता है कि कोई भी जो, जो लाइक जिस, जिसने विक्टिम किया है या फिर जो विक्टिम है उसे अपनी बात बोलने का मौका दिया जाता है, लेकिन उस टाइम ऐसा कुछ नहीं था, आपको सीधे सीधे जेल में डाल दिया जाता था। और जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे ना, all the time British officers in India drew big salaries and also made fortunes in private business. तो वो जो है ना अलग से बिजनेस करते थे और उनकी किस्मत बहुत साथ देती थी और वो अच्छा खासा पैसा कमाते थे उससे, और इंडिया में रहकर ही वो इंडिया से अच्छी अच्छी सैलरीज ले रहे थे। और दूसरी तरफ जो इंडियंस है वो उनकी अपनी कंट्री होने के बावजूद भी वो कुछ नहीं कर पा रहे थे। देखिए चारों तरफ अंग्रेज है और कैसे लोगों के ऊपर हुक्म जमा रहे हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है, बहुत ही कड़ी सजा दी जाती थी इनको। नेक्स्ट देखिए 1829 Britain was exporting British goods worth 7 crore rupees to India. अब एक ऐसा टाइम आ गया था 1829 तक कि ब्रिटिशर्स अपने यहाँ का जो गुड्स था, जो सामान था, वो करीबन करीबन 700 करोड़, 7 करोड़ रुपीस तक का सामान वो इंडिया में लाकर एक्सपोर्ट किया करते थे। The British prospered on the company's loot while Indian industries begin to die. तो ब्रिटिशर्स जो है ना वो प्रॉस्पर्ड हो रहे थे, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे और इंडियन इंडस्ट्रीज जो थी वो एकदम मर सी गई थी, it means वो नहीं चल रही थी। नेक्स्ट देखिए governor general Bentinck reported back home. अब गवर्नर जनरल बेंटिक जो है ना वो आते हैं और वो आकर क्या बोलते हैं, the bones of cotton weavers are bleaching the plants of India. तो जो कॉटन वीवर्स जो है ना वो क्या कर रहे हैं, प्लांट्स ऑफ इंडिया को ब्लीच कर रहे हैं, उसको वाइट कर रहे हैं। उस टाइम में कॉटन वगैरह का बहुत ज़्यादा प्रचलन था। तो देखिए अब इस इंडस्ट्री को भी ये लोग अपने अंडर में ले लेंगे। नेक्स्ट देखिए हम लोग पढ़ते हैं क्या हो रहा है। डिससेटिस्फैक्शन, अब इन लोगों के बीच में क्या हो रहा था, डिससेटिस्फैक्शन हो रहा था। Education in India was in Persian and Sanskrit. Education जो था वो इंडिया में कौन से लैंग्वेज में था, पर्सियन में था, संस्कृत में था। देखिए मैं आपको एक और बात बता दूं, संस्कृत लोकल लोग, लोगों को नहीं आती थी, वो बड़े-बड़े गुरुज ब्राह्मण को ही आती थी। पर्सियन लैंग्वेज भी सभी नहीं बोलते थे, सभी पाली लैंग्वेज बोलते थे। और इसीलिए इंडियंस में ब्राह्मण सोसाइटी में और जो क्षुद्रास जो होते थे उनके बीच में एक दूरी बनी हुई थी, सभी लोग इक्वल नहीं थे। In 1835 and English में named Macaulay suggested a change. तो अब ये लोग क्या किए, बिकॉज इनको काम तो इंडियन से ही लेना है, तो इन्होंने एक चेंज सजेस्ट किया, we should teach the natives through the English language. तो हम लोगों को उन लोगों को English समझानी चाहिए, English सिखानी चाहिए, जिससे कि वो लोग अच्छा समझेंगे तो अच्छा काम कर पाएंगे। ये इनका कहना था, ब्रिटिशर्स का कहना था, और इस पॉलिसी को पास कर दिया गया। English education produced clerks to whom the British gave pretty jobs under them. अब देखिए, अब जब इंडियंस अच्छी खासी English पढ़ लिए, समझ गए, तो अब इनके काम के ज़्यादा लायक हो गए, तो भी इनको छोटी-छोटी नौकरी दी जाती थी, जैसे कि क्लर्क का काम देना। Okay, and in, Incidentally it also produced a new generation of intellectuals. लेकिन अब देखिए इनकी पॉलिसी इनके ऊपर ही धीरे धीरे भारी पड़ने लगी, बिकॉज अब हमारे इंडियंस जो है वो इंटेलेक्चुअल होने लगे, समझदार होने लगे। ऑफकोर्स पढ़ने के बाद कुछ बदलाव तो आते ही है। अब उन्हें समझ में आने लगा क्यों इनका बिजनेस इतना अच्छा चलता है, कि ये पॉलिसीज़ जो है हमारे लिए कैसे ख़राब है। We must educate our brothers. अब जो लोग पढ़े लिखे थे उनका क्या कहना था कि हमें अपने भाइयों को, इट मीन्स इंडियन ब्रदर्स को अच्छा पढ़ाना चाहिए and try to improve their material conditions. Material means होता है फाइनेंशियल, और हमें उनकी फाइनेंशियल कंडीशंस को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करना चाहिए। For that we must convey our grievance to the British Parliament. और इससे क्या होगा, हम अपना जो दुख है ना वो ब्रिटिश पार्लियामेंट तक अच्छे से समझा पाएंगे, बिकॉज पढ़े लिखे नहीं हैं तो वो तो हमारी बात सुनने के लिए भी रेडी नहीं है। अब आप पहले का जो मैप था उसे रिकॉल करिए, उस समय क्या था, पूरा येलो था, इंडियन प्रिंसली स्टेट्स ज़्यादा थे, और अब ब्रिटिश एरिया देखिए पिंक कलर का पूरी तरीके से छा चुका है, येलो जो है वो डिस्पर्स्ड क्वांटिटी में है यहाँ पर। By 1856 the British had conquered the whole of India. अब 1856 तक तो करीबन करीबन पूरे इंडिया को ही कैप्चर कर लिया गया था। They cared little about the needs of Indians, और अब वो इंडियंस की ज़रूरतों को बिल्कुल ध्यान नहीं देते थे। Our kings becomes puppet and we have lost our jobs. अब लोग, कुछ लोग क्या बोलते थे, हमारे किंग्स जो है ना वो तो कठपुतली बन चुके हैं, वो तो वही कर रहे हैं जो ब्रिटिशर्स बोल रहे हैं, और हम अपनी जॉब खो चुके हैं, हम अपना लैंड खो चुके हैं। They are converting our brothers, यहाँ तक कि वो लोग धर्म परिवर्तन करवा चु-, करवा रहे हैं। You only talk, do something to drive them out. अब कुछ लोगों का क्या कहना था कि हम लोग सिर्फ बात ही करते रहेंगे या फिर कुछ ऐसा भी करेंगे जिससे कि हम उन्हें यहाँ से अपने इंडिया से भगा सकें और इंडिया को वापस से अच्छा कर सकें। नेक्स्ट देखिए द स्पार्क्स। अब धीरे धीरे कैसे स्पार्क्स शुरू हुआ, कौन सी चिंगारी भड़की जिससे कि ब्रिटिशर्स के कदम जो थे, जो जड़ बनाए हुए थे उन्होंने, वो जड़ थोड़ी सी ढीली हुई। Taxes continue to ruin the peasants. अब पीजेंट्स के ऊपर इतना टैक्स लगाया जाता था कि वो शांति से जी ही नहीं पा रहे थे। बंगाल में जो संथाल जाति हुआ करती थी वो अपनी लैंड्स खो दिए ये नए नए रूल्स के चलते। बिकेम डेस्परेट और बहुत ज़्यादा डेस्परेट हो गए, उनके भीतर बहुत आक्रोश भर गया। 1855 में they rose in rebellion and massacred European and their supporters alike. तो वो क्या किए, वो लोग जितने भी रिबिल, रिबिल किए एक साथ, उन्होंने एक साथ आगजनी की, लड़ाई की और जो ब्रिटिशर्स थे उनके खिलाफ वो खड़े हुए। ये हमारे बंगाल की बात है। ओके, नेक्स्ट देखिए, discontent was brewing in the East Indian Company's army too. अब इतने दिनों तक तो ब्रिटिशर्स को किसी ने अपोज नहीं किया, किसी में हिम्मत नहीं थी। अब ये जब ऐसा हो रहा था तो ब्रिटिशर्स के जो आर्मीज थे ना वो भी बहुत ज़्यादा डिसकंटेंट फैल गया उनके मन में भी। The white soldiers gets huge pay, mansions to live in servants. अब देखिए इंडियंस जो है ना वो आपस में बात कर रहे हैं, क्योंकि इंडियन की आर्मी के थ्रू ही इंडियंस को दबाया जाता था। तो वो लोग क्या बोल रहे हैं कि जो वाइट सोल्जर्स है उनको तो बहुत ज़्यादा पैसे दिया जाता है, वो हमारे हमारे लाइक हमारे इंडिया में आकर रह रहे हैं तो भी वो बड़े बड़े मेंशन्स में रहते हैं। हालांकि हमें तो पीटीएंस एंड सो प्रमोशंस ऐसा कुछ भी नहीं है, हमारा तो प्रमोशन जो है ना वो बहुत स्लो है, हमारी कोई उन्नति नहीं है, हमें कुछ भी नहीं हो रहा है। The Angrez ask us to cross the sea which is against our religion. अब देखो अंग्रेजों का आ, कहना था कि आपको वहाँ भी जाना होगा, वहाँ भी लड़ना होगा, जो वो बोल रहे हैं वो सब उनको करना होगा। लेकिन दूसरे तरफ जो इंडियंस थे वो सी को क्रॉस करना अपने धर्म के खिलाफ समझते थे, तो वो बोल रहे थे कि हम क्यों क्रॉस करें उनके बोलने पर। Who is the top वाला to abolish our age old customs. वो लोग होते कौन है जो हमारे इतने पुराने कस्टम्स को हमसे तुड़वाते हैं और हम क्यों तोड़ते हैं उनके ऊपर। अब देखिए इनके दिमाग में ये बैठ गया था कि we must drive out the Angrez, हम लोगों को अंग्रेजों को यहाँ से निकालना ही पड़ेगा। Thousands of other sepoys revolted, और उसके बाद सिपॉयज जो थे, जो सिपॉयज मीन्स क्या होता है, जो सोल्जर्स थे, उन्होंने भी रिवॉल्ट किया। They were stripped of their uniforms, और उन्होंने अपनी यूनिफॉर्म्स जो है ना वो उतार दी। Sepoy Mangal Pandey attack the adjutant in his regiment and was executed. Execute मतलब हो जाता है फांसी चढ़ा देना। तो आपने मंगल पांडे का नाम जरूर सुना होगा हिस्ट्री में। उन्होंने अपना जो एक एडजेसेंट था, जो इसका जो लीडर टाइप जो था, जो रूल करता था, उससे ही उसने मारा और इसीलिए उसको फांसी की सज़ा दी गई। लेकिन उससे बहुत सारे जो सिपॉयज थे, जो अदर जो सोल्जर्स थे, उन्हें बहुत इंस्पिरेशन मिली। Humiliated and put it irons. देखिए अब ये इमेज देखिए, जो जो जितने भी जो पर्सन्स थे, आपको पता भी होगा मंगल पांडे वगैरह जो बंदूक जो चलाते थे, उसमें बोला जाता था कि उसमें गाय माता का गोश्त होता है, इसीलिए वो उसे चलाने से मना कर दिया था। तो ये लोग जो थे ना humiliated and put in irons, तो वो लोग क्या करते थे, जो आयरन्स वगैरह था उसे हटा देते थे, बंदूक वगैरह यूज़ नहीं करना चाहते थे। नेक्स्ट देखिए, Few English man had care to understand Indians customs और द पीपल्स माइंड. कुछ जो English मैन थे वो फिर भी थोड़े बहुत उनका दिल अच्छा था, तो वो इंडिया के कस्टम्स को समझते थे, लोगों के माइंड को समझते थे। ओह proud Brahmin soldiers, do you know that the grease on the bullet you have to bite is made from the fat of cows and pigs. तो देखिए ये क्या बोल रहा है कि तुमको पता भी है। नेक्स्ट देखिए, अब ये लोग बात कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर हम इमेज को ध्यान से देखें तो यहाँ पर थ्री कम्युनिटीज़ के अलग अलग इंडियंस है, एक पंडित है और एक आ, कुछ अलग कम्युनिटी का है और एक मुस्लिम है। लेकिन सभी लोगों का क्या कहना है कि आपको पता भी है कि जो सोल्जर्स को जो मुंह से तोड़ना पड़ता है वो क्या है, वो काऊ एंड पिग्स का गोश्त है। तो पंडित बोलते हैं कि क्या ऐसा है, और जो आ, मुस्लिम है वो क्या बोलता है, उन्होंने तो हमें।